गोरकपूर परधान डाग घर में गंगाजल वाटर पर डाग विभाग द्वारा मंगलवार को विशेश आवराड विशेश निरूपड कारिकरम आयजीत किया गया कारिकरम के मुकहतिती प्रिंसिपल जीम दिवेंद सिंग ने दीप पुर्जलित कर कारिकरम का शुबारम किया इस दोरान डाग विभाग द्वारा विशेश आवरड किया गया कारिकरम उत्तरपरदेश परिमंडल के सभी परधान डाग घरों में आयजीत हुआ गंगा जल परधान डाग घर कैम के माध्यम से दिया जाता था लेकिन मांग को देखते वे डाग विभाग ने इसे घर घर पहुचाने की पहल शुरू किया है आपको बता दें कि सावन के महीने में डाक विभाग द्वारा गंगा जल वित्रण का इस्टाल परधान डाक घर में लगाया गया था जहां गंकोतरी गंगा जल 250 मिली लिटर 30 रुपए में और रिशिकेश गंगा जल 500 ml 22 रुपए में उपलब है गंगा जल की बढ़ती मांग को देखते हुए डाक विभाग ने गंगा जल को घर घर पहुचाने की शुरुआत किया है इस समन्द में गुरकपु निव समधाता से बात करते हुए पोस्ट मास्टर जेनरल संजै सिंग और प्रिंस्पल जीम दिवेंद सिंग ने कहा प्रिंस्ट में गंगा जल पर विशेष आवांग विरू पर आज 30 साली को पूरे यूपी सर्क्री में एक साथ सभी पदांदा गरों में अर्जिन किया गया है विशेष आवारे माननी चीफ उसादा जंदर के आवाहन पर उनके निदेश पर उनके गाइडन्स पर भद दिगार किया जा रहा है इसमें पहले कुछ प्रिंदा प्रदांदा गरों में ही इसका बुन्याजलगा विश्टा विश्टा विटक्रे किया जाता था लेकिन यह फिए जाता रहिंद एप रहा है प्राया बुन्याजलगार विश्टा पर निद्ददा पर प्रमारा आज आज से जो फिनदा ऑगर है उनको विश्टा विश्टा प्रद रहा है जो गंगोते के से जर्मदंदा इंज्टा पाती है जो उसको जिक्कत होती है उसके घ heta इसने जो है नंगोत्य का जो जल है वो मास्ते 25 ग्राम 30 रुपे में बिल रहा है जब कि कंचारी को जाने हो जनता को जाने वराने में उसको काफी पैसे खटका नपनाएगा तर जाका मिलेगा जब कि हम 30 रुपे में 25 ग्राम का विल्णा जे रुपत करा रहे हैं इसके साथ ल जो प्रांसों बिलिविटर का है वो 22 रुपे मिलना है किस प्रकार से इस अभ्यान के लवारा इस हमें जो है जंता को और अधिक सेवा कने का मौका मिलेगा जंता इसकार से जाला नपनित होगी और जंगा जल जो है उनको आसानी से मिल गयाएगा इसी तो उसर पर ये विश जो है जो है इसमें जैसा कि आपको ही आपने देखा कारिक्टर में बताया गया कि हमारे डागघर के कुछ चुनिंदा डागघरों के द्वारा 2016 से एक स्कीम शुरू की गई थी कि गंगा जल वहां से वित्रण का कारिक्टर में गंगा जल वित्रण उपलब्द कराया जा रहा था यानि कुछ प्रधान डागघरों से जंता गंगा जल को ले पा रही थी आज के कारिक्टर में के द्वारा इस स्वर्ष हमारा किया इसका विस्तार किया गया है और अब यह सभी गंगा जल सभी प्रधान डागघरों वह कुछ चुनिंदा अत्रिक्त डागघरों से भी उपलब्द है जिसमें दो प्रधार का गंगा जल उपलब्द कराया जा रहा वहां से जनता इसको गंगाजल ले सकती है और उसे अपने निवास अस्थान से ज्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा आर्लाइन का तो ई-post office के माध्यम से भारत के किसी भी पते पर मंगाया जा सकता है तो इनके पोटल पे जाके अगर आप बुकिंग करते हैं तो ई-post office सुग्दा जो है इसके थुरू मंगाया जा सकता है जहां डाग पहुंचती है वहां पानी पहुंचेगा रंगा जल पहुंचेगा